नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं State Enclave के साथ और मैं हूं एंजेलिना स्टीफन। महबूबा मुफ्ती जैसे ही चौदह महीने की डिटेंशन के बाद बाहर आई तो आते ही उन्होंने फॉर्म किया गुपकार डिक्लेरेशन और उसी के चलते कल उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी थी जिसमें उन्होंने काफ़ी विवादित बयान दिए, चाहे वो तिरंगे को लेकर हो तो चाहे वो पार्लियामेंट को डकैत कहना हो, तो जिसने काफ़ी ज़्यादा जो टेंशन है उसको क्रिएट किया है। तो इसी पे बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद है लीला लीला करण शर्मा जी। तो आइए हम उनसे बातचीत करते हैं और जानते हैं कि उनके क्या व्यूज़ हैं इस बारे में। सर, सर सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
Sir क्या कहेंगे आप जो कल जितने भी विवादित बयान जो उठकर आए हैं महबूबा मुफ्ती के, उसके बारे में आपका क्या कहना है?
ये देखिए, इन्होंने सत्तर साल तक देश को लूटा है और ये टेररिज्म जो है ये इनकी क्रिएशन है, क्योंकि जब तक टेररिज्म चलता रहा इनको हलवे मांडे इनको बनते रहे। जहाँ तक महबूबा मुफ्ती का स्टेटमेंट है कल का, ये फ्रस्ट्रेशन की वजह है और सिडिशियस है और कॉन्स्टिट्यूशनल पदों पर रहने के बावजूद इस किस्म को स्टेटमेंट देना इनको शोभा नहीं देता। लेकिन अगर दिए हैं तो इनका खमियाजा इनको भुगतना पड़ेगा। इनको मैं तो सेंट्रल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूँगा कि इनके ख़िलाफ़ सिडिशंस का और एंटी नेशनल के तहत एनिमी एजेंट के तहत मुकदमा चलाया जाए और इनकी प्रॉपर्टीज़ कन्फिस्केट, जो अरबों रुपए की प्रॉपर्टी इन लोगों ने, क्या मुफ्ती ख़ानदान है क्या अब्दुल्ला ख़ानदान है, अरबों रुपए की प्रॉपर्टी जो बनाई है इसको कॉन्फिस्केट किया जाए और इनके ख़िलाफ़ ये इनके इनकी रिप्रेजेंटेशन जम्मू कश्मीर को ये रिप्रेजेंट नहीं करते। मैं ये कहूँगा कि जम्मू तो बिल्कुल ही नहीं रिप्रेजेंट करते, कश्मीर में इनको दो या ढाई परसेंट तीन परसेंट इनकी इनकी रिप्रेजेंटेशन है। वहाँ पर पहाड़ी है, गुज्जर है, नेशनलिस्ट है, कश्मीर के लोग नेशनलिस्ट हैं, वो उनकी रोजी रोटी जो है चलती है, है और वो ट्रू नेशनलिस्ट है। लेकिन ये जो उनको रिलीजन्स के बेसिस पर एक्सप्लॉइट करते हैं, पाकिस्तान से उनको पैसा मिलता है, अरब कंट्री से उनको पैसा आता है, तो ये उसकी वजह से ये सारा अपने आप को लाइमलाइट में रखने के लिए ये सारा कर रहे हैं, अदरवाइज़ इनकी कोई वक़्त नहीं है। बाकी रहा इनका, मैं तो इनको वैसे भी लाइटली लेता हूँ क्योंकि ये स्टेटमेंट दिल्ली में कुछ और देते हैं, जम्मू में कुछ और देते हैं और श्रीनगर में जाएंगे तो कुछ और देंगे। और वैसे भी इनको थूक के चाटने की आदत है। दो हज़ार आठ के जब आंदोलन चल रहा था तो उमर अब्दुल्ला ने पार्लियामेंट में खड़े होकर बयान दिया था कि मैं आ, मर जाऊंगा लेकिन एक इंच ज़मीन नहीं दूंगा। तो ज़मीन तो हमें मिल गई, तो अभी तक तो मरा नहीं है, तो डूब उस वक्त डूब मरना चाहिए था उस स्टेटमेंट जो अपने स्टेटमेंट। महबूबा मुफ्ती ने कहा था कि मैं जा रही हूँ वहाँ अपने लोगों को लेकर मुजफ्फराबाद जा रही हूँ, तो मैंने उस वक्त स्टेटमेंट दिया था कि भाई जाइए, हम छः छः महीने का राशन भी आपको देंगे, वो भी हमारे स्टेट का हिस्सा है। जहाँ तक कश्मीर का तल्लक है, डिस्प्यूट कश्मीर डिस्प्यूट की बात करते हैं, तो ये मसला हल हो चुका है। उन्नीस सौ के पार्लियामेंट का जो रेजोल्यूशन था, ये पार्लियामेंट की मेंबर रही हैं, she must know it. उन्नीस सौ चौरानवे में पार्लियामेंट में एक यूनानिमस रेजोल्यूशन पास किया था कि अगर कश्मीर का कोई डिस्प्यूट है तो वो उस एरिया का है जो पाकिस्तान के ऑक्यूपाइड इलीगल ऑक्यूपेशन में है, तो कोई ऐसी कोई नहीं, तो वो डिस्प्यूट था। तो वो हम वो अभी अब भी है, जब तक वो हम उसको खाली नहीं करवाते तब तक तो वो है ही है। तो इसका ये कहना कि भाई ये इसको वापस करेंगे, वापस आ जाएगा, ये भी इल्यूजन में है। ये
महबूबा मुफ्ती ने कल कहा था कि जो सरकार ने किया है वो एक डकैती का काम है, जबकि ये बातचीत करके भी हो सकता था, एक प्रॉपर तरीका फॉलो करके भी हो सकता, लेकिन जो सरकार ने किया है उन्होंने डकैत डालने वाला काम किया है, जिस तरीके से उन्होंने पैंतीस और तीन सौ सत्तर को हटाया। आपका क्या कहना है इस बारे में?
ये ये जो है डकैती, ये इसने सिडिशियस है, ये पार्लियामेंट में पास हुआ, लीगली पास हुआ। इसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट असम्बली जब ख़त्म हो जाती है तो उसकी पावर्स जो है लेजिस्लेटिव में बेस्ट बेस्ट करती हैं। तो जम्मू कश्मीर की पावर्स जो है वो गवर्नर के पास, लेजिस्लेशन पावर जो थी वो गवर्नर के पास थी, वैलिड पावर थी, और उसका फिर पार्लियामेंट ने यूनानिमसली पा, उसको पास किया। तो ये पूरा कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन फॉलो हुए हैं। और अगर फिर भी इनको कोई उस पर तकलीफ़ है तो इन लोगों ने रिटर्न फाइल की हुई है सुप्रीम कोर्ट में, उसका वेट कर लें। तो ये कहना कि वो इलीगल है, तो ना तो वो इलीगल है, ना ही वो है, ना ही वो रिस्टोर होने वाले हैं। तो डकैत कहने से इस, इसने पार्लियामेंट की तौहीन की है, इसने भारत के कॉन्स्टिट्यूशन की तौहीन की है। तो she required parliament को चाहिए कि इसके ख़िलाफ़ प्रिविलेज मोशन जो है वो स्टार्ट की जाए, क्योंकि she no well knows it. और जहाँ तक इसका जो स्टेट झंडा नहीं उठाना है, ये ये नहीं कर रहा है, तो इसके लिए सडिशंस का और anti national under the enemy agents का मुकदमा चलना चाहिए, प्रॉपर्टी कंफिस्केट करनी चाहिए। रहा कॉन्स्टिट्यूशन, इसको रिस्टोर करने की बात कि मैं जब तक रिस्टोर नहीं होगा तो ये भूल जाएं सभी को, मैं, मैं उनको वार्न करता हूँ कि ये ना तो रिस्टोर होंगे ना हो सकते हैं। और अगर किसी वक्त में, आज नहीं किसी वक्त में ए, कोई गवर्नमेंट बदल जाती है और जिस तरीके से पंडित नेहरू ने शेख अब्दुल्ला को खुश करने की कोशिश की, या कोई और गवर्नमेंट इन चंद लीडरों को खुश करने की कोशिश करेगी, तो जम्मू और लद्दाख राख की तरह उसके रास्ते में खड़े होंगे। जो बह गया रावी में वो वापस नहीं आएगा। तो ये जहाँ तक ये पाँव पड़ने वाली बात करते हैं तो पाँव तो कोई पड़ेगा नहीं, हाँ ज़रूरत पड़ी तो पाँव से टांग से पकड़ के घसीट के आपको उठा के बाहर फेंक देंगे।
एट लास्ट अब हमारे चैनल के माध्यम से कोई मैसेज देना चाहते हो?
मैसेज यही है कि संभल जाओ, ये जो हो गया ये ठीक हुआ है, और अब तकलीफ़ उनको जो हो रही है वो एक तो उनके जो दबदबा था बना हुआ लद्दाख पर, और जब वो ख़त्म हो गया, अब उसकी वो है, तो अब चेंज हालात में अपने आप को ढालो, भारत के नागरिक बन के रहो तो सही है, नहीं रहोगे तो फिर you have to face the consequences. और और जम्मू जो है हम राख की तरह उसके खड़े हैं, और वो वो हमारी ताकत ये जानते हैं। 2008 में हमने देख लिया था कि इनको हमने एयरपोर्ट से बाहर निकलने नहीं दिया था।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। ये थे हमारे साथ लीला करण शर्मा जी, जिनके साथ हमने बातचीत की तमाम मुद्दों को लेकर, गुपकार को लेकर, जिनका कहना है कि एक बार जो ये लॉ पास हो गया, एक बार स्टेटहुड चला गया तो वो दोबारा रिस्टोर नहीं हो सकता। इनकी जितनी भी कोशिशें हैं वो सब नाकाम है। ऐसी और अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहिए State Enclave के साथ। मैं Angelina Stephen, camera person Shyam ji के साथ। धन्यवाद।